गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल MP Pathshala में स्वागत है। आज की जो हमारी क्लास है वो MPPSC प्री 2020-21 को लेकर है। यहाँ पे हम लोग इंदौर स्थित Mahatma Gandhi institute for civil services द्वारा संचालित की जा रही टेस्ट सीरीज का कंप्लीटली हम लोग डिस्कस करेंगे। टोटल यहाँ पे आपके 100 क्वेश्चन होंगे और ये 100 क्वेश्चन आपके जियोग्राफी सब्जेक्ट के होंगे, जिसमें हम लोग इंडियन जियोग्राफी, वर्ल्ड जियोग्राफी, साथ ही साथ आपकी जो मध्य प्रदेश जियोग्राफी है, इन तीनों पोर्शनों को यहाँ पे कवर करेंगे। और आपको बता दें कि इन्हीं क्वेश्चनों में से आपके जो मेंस में थ्री मार्कर क्वेश्चन आते हैं, उन क्वेश्चनों के आने की संभावना रहती है। तो आप लोग इस क्लास को बड़े ध्यान से देखें, क्योंकि क्लास में एक एक बिंदु, क्लास में एक एक पॉइंट जो आपको डिस्कस कराए जाएंगे, बताए जाएंगे, वो महत्वपूर्ण होंगे। और आप लोग साथ में पेन और कॉपी लेके बैठा कीजिए, क्योंकि जो आपको महत्वपूर्ण फैक्ट बताए जाते हैं उनको आप नोट डाउन भी कर लिया कीजिए। क्योंकि यदि आप नोट डाउन करते जाएंगे तो एक प्रकार से आपकी नोट्स तैयार हो जाएगी और वो नोट्स आपकी एग्जाम के टाइम रिवीजन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि मध्य प्रदेश पीएससी, MPPSC एग्जाम जरूर होगा। आप लोग इसके लिए मोटिवेट रहें, कंटिन्यू अपनी तैयारी जारी रखें। चूँकि मध्य प्रदेश में जो कोरोना काल है ना, कोरोना का, कोरोना काल का लास्ट समय चल रहा है। आपने देखा होगा कि MPPSC के थ्रू जो आपकी मेडिकल ऑफिसरों की भर्ती होती है उसकी भर्ती प्रक्रिया चालू कर दी गई है। तो ऐसी आशा की जा सकती है कि मध्य प्रदेश पीएससी का भी एग्जाम जल्दी होगा। साथ ही साथ इस बार इतनी ज़्यादा वैकेंसी आएगी, चूँकि दो से तीन साल हो गए, तीन साल की लगभग वैकेंसी आपकी टोटल खाली पड़ी हुई है। तो इन वैकेंसियों को भी सरकार को भरना है। 2023 में चुनाव है, इसके पहले ये जरूर इन वैकेंसियों को भरेगा। तो दोस्तों आज का जो मोटिवेशनल थॉट है, मंजिल, मंजिल ने हौसले से कहा, मन, सॉरी, हौसले ने मंजिल से कहा चल तेरे बस की बात नहीं। तो मंजिल ने हौसले की आंखों में आंखें डाल के कहा चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं कि तू मुझे किसी एग्जाम से आउट कर सके। तो यदि आपकी मंजिल फिक्स है, यदि आपका हौसला बुलंद है, तो आपको एग्जाम क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। इस बात पर विशेष आप लोग ध्यान दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पे जो भी स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जो पुराने स्टूडेंट हैं वो सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पुनः आपको याद दिला दूं कि ये जो क्लास है आपकी, तो वो जियोग्राफी की क्लास है, जिसमें इंडियन, वर्ल्ड और मध्य प्रदेश जियोग्राफी कवर करेंगे। टोटल 120 मिनट का जिस प्रकार आपका टाइम रहता है उसी प्रकार रहेगा, लेकिन आपको यहाँ पे फास्ट कराया जाएगा, आपको आपका समय बचाते हुए। तो 100 क्वेश्चन को हम लोग लगभग लगभग 60 मिनट में कवर कर लेंगे, ये आपको ध्यान रखना है।
तो देखेंगे कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है और साथ ही साथ जिस जिस क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होगी वहाँ पे आपको एक्सप्लेनेशन भी किया जाएगा। जो भी डाउट हो आप लोग कमेंट बॉक्स पे हमें बता सकते हैं। और इस क्लास की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे चैनल MP Pathshala से जुड़ सकते हैं। आप टेलीग्राम चैनल पे MP Pathshala सर्च करेंगे और आप हमारे इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ें। जैसा कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को लगभग दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? ऑप्शन आपके दिए हुए हैं और दिए हुए ऑप्शन में जो आपका तेईस डिग्री तीस उत्तरी अक्षांश, तेईस डिग्री तीस उत्तरी अक्षांश है, यह भारत को दो बराबर भागों में बांटता है। और आपको बता दें जानकारी के लिए कि इसे ही कर्क रेखा, इसे ही कर्क रेखा कहा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमालय, हिमालय का पर्वतपदी प्रदेश है, हिमालय का पर्वतपदी प्रदेश है। ऑप्शन आपके दिए हैं ट्रांस हिमालय, शिवालिक हिमालय, बृहद हिमालय, अरावली। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा शिवालिक हिमालय। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। और यदि शिवालिक की बात करें तो यह हिमालय पर्वत की सबसे दक्षिण, सबसे दक्षिणतम श्रेणी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अरावली का उच्चतम शिखर है? तो अरावली का जो सबसे उच्चतम शिखर है वो है आपका, ऑप्शन दिए हुए हैं सज्जनगढ़, लीलागढ़, कुंभलगढ़ और तारागढ़। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि कुंभलगढ़ की, यदि कुंभलगढ़ की ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है 1244 मीटर, 1244 मीटर इसकी ऊंचाई है, ये आपको ध्यान रखना है। और यदि आपसे पूछ लिया जाए कि अरावली पर्वत की सब सर्वोच्च यानी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो यह आपकी चोटी हो जाएगी गुरु शिखर। गुरु शिखर आपकी सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। और इसके ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है 1722 मीटर, 1722 मीटर इसकी ऊंचाई है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का औसत एल्बिडो कितना है? पृथ्वी का औसत एल्बिडो कितना है ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके दिए हुए हैं 10%, 35%, 50% और 70%। तो जो पृथ्वी का औसत एल्बिडो है वो है आपका लगभग, लगभग आपका 35, इसमें आंसर दिया हुआ है 35% इसका राइट आंसर होगा। लेकिन यदि बात करें तो इसका जो मान होता है वो 30 से 35 के, 30 से 35 बीच, 35 के बीच होता है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है। जो सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है वो होता है आपका लहरों द्वारा।
जो जल की लहर आती है उसके द्वारा सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है। यदि लहरों में बात करें तो समुद्री लहरें, ज्वार भाटा और जो आपकी सुनामी लहरें होती हैं इनसे अपरदन होता है। साथ ही साथ जो आपके मानव क्रियाकलाप हैं इनसे, इनके द्वारा भी अपरदन होता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो डायमंड हार्बर तथा साल्ट लेक सिटी अवस्थित है और ये जो सिटी आपकी अवस्थित है यह सिटी आपकी स्थित है कैलिफोर्निया में, फ्लोरिडा, हांगकांग में और कोलकाता में। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कोलकाता। कोलकाता आपका पश्चिम बंगाल में है, ये आपको ध्यान रखना है। आपको कमेंट करके बताना है कि पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की शोक किस नदी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्नलिखित में से किसका सुमेल सही नहीं है। ऑप्शन आपके दिए हुए हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, यह एक अर्थशास्त्री हैं, यह बिल्कुल आपका राइट है। Doctor A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam यह एक एरोनॉटिक्स थे। डॉक्टर डी एस कोठारी एक भौतिक शास्त्री थे, लेकिन डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन एक भूगर्भ शास्त्री ना होकर यह थे आपका, इनका जो संबंध था वो था कृषि विज्ञान से, कृषि विज्ञान से इनका संबंध था, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा, भारत का सबसे ऊंचा समुद्र तट कौन सा है? चापोरा तट, द्वीप तट, अक्सा तट और मरीना तट। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मरीना तट। यदि मरीना तट की बात करें तो यह आपका स्थित है चेन्नई में। चेन्नई आपका आ जाता है तमिलनाडु में, ये आपको ध्यान रखना है। यदि इसकी टोटल लंबाई बात करें, यदि इसकी टोटल लंबाई बात करें कि सबसे लंबा, तो इसकी टोटल लंबाई जो है वो है तेरह किलोमीटर, तेरह किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये आपको अतिरिक्त तथ्य के रूप में याद करके रखना है। दोस्तों पुनः आपको बता दें कि यह जो टेस्ट सीरीज है यह इंदौर स्थित Mahatma Gandhi institute for civil services द्वारा संचालित की जा रही टेस्ट सीरीज का यहाँ पे हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो जो आपका माउंट एवरेस्ट नाम है वो आपका रखा गया है भारत के एक महासर्वेक्षक के नाम पर। भारत के जो एक महासर्वेक्षक थे उनके नाम पर यह रखा गया है। यदि उन, यदि बात करें कि उनका नाम क्या था तो उनका नाम था sir, sir George Everest. Sir George Everest के नाम पर माउंट एवरेस्ट का नाम रखा गया है।
यदि बात करें हम कि इसका जो आपका माउंट एवरेस्ट का नाम है तो इसका नामकरण कब किया गया था, तो यह सन आपको याद करके रखना है कि इसका नामकरण किया गया था अठारह सौ पैंसठ। अठारह सौ पैंसठ में इसका नामकरण किया गया था। जो सर जॉर्ज एवरेस्ट थे, इनकी बात करें तो यह ब्रिटेन, जो आपका ब्रिटेन है, ब्रिटेन के यह एक भूगोलवेत्ता और महासर्वेक्षक थे, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? तो जो आपकी चाय बागानों के लिए उपयुक्त मिट्टी है वो है आपकी अम्लीय। यदि हम मिट्टी की बात करें तो आपका जो स्केल होती है तो एक से चौदह तक होती है और आपका बीच में सेवन होता है। ये जो आपका एक से चौदह यानी एक से सात के बीच की जो पीएच मान होता है, जिस मिट्टी का पीएच मान एक से सात के बीच होगा वो आपकी होती है एसिड प्रकृति की यानी अम्लीय प्रकृति की, और सात से चौदह जिसका पीएच मान होगा वो होती है आपकी बेस प्रकृति की यानी क्षारीय प्रकृति की। ये आपको ध्यान रखना है। तो कमेंट करके बताना है आपकी कि जो अम्लीय मिट्टी होती है इसका पीएच मान कितना है, इसका पीएच मान एग्जैक्ट पीएच मान कितना है, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है और आप लोग इसे कमेंट करके जरूर बताएँ। यदि हम बात करें आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में 1936 ईस्वी में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? तो जो आपका 1936 में भारत में राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया था वो था आपका हेली राष्ट्रीय उद्यान। हेली राष्ट्रीय उद्यान यह आपका 1936 में स्थापित किया गया था। वर्तमान में जो इसका नाम है वो है आपका जिम कॉर्बेट। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के नाम से यह जाना जाता है। यदि बात करें कि यह कहाँ स्थित है तो यह आपका स्थित है उत्तराखंड। उत्तराखंड का चमोली जिला है, वहाँ पे यह स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। इतनी चीज़ें आपको हेली राष्ट्रीय उद्यान या जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में पता होनी चाहिए। बात करें हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन तो दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में सिंचाई, दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था का अग्रदूत किसे माना जाता है? ऑप्शन आपके sir Arthur Cotton, colonel Baird Smith, lieutenant Blair और कर्नल रॉबर्ट स्मिथ। तो यह माना जाता है आपके सर आर्थर कॉटन को। सर आर्थर कॉटन को दक्षिण भारत का सिंचाई का अग्रदूत माना जाता है, चूंकि इन्होंने दक्षिण भारत में प्रकाशम बैराज, जो आपका प्रकाशम बैराज है, साथ ही साथ आपका धलेश्वर बांध और कुर्नूल कुड़प्पा नहर, जिसे केसी नहर के नाम से जाना जाता है, इसके, इसका निर्माण कराने में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र कोयला भंडार में सबसे अधिक समृद्ध है? कोयला भंडार में सबसे समृद्ध क्षेत्र कौन सा है? ब्रह्मपुत्र घाटी, दामोदर घाटी, महानदी घाटी और गोदावरी घाटी। तो जो आपका दामोदर घाटी है यह आपका कोयला क्षेत्र में सबसे समृद्ध स्थान माना जाता है, राइट। यदि दामोदर घाटी की बात करें तो यह आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के रानीगंज कोयला क्षेत्र में यह स्थित, पश्चिम बंगाल का जो रानीगंज कोयला क्षेत्र है वह दामोदर घाटी में स्थित है, जो कोयले क्षेत्र के लिए देश में सबसे बड़ा माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो दामोदर घाटी है यहाँ से अट्ठानवे प्रतिशत, अट्ठानवे प्रतिशत तक कोयला प्राप्त होता है। और इस दामोदर घाटी में जो चट्टान पाई जाती है वो पाई जाती है गोंडवाना, गोंडवाना युगीन चट्टान यहाँ पे पाई जाती है। ये आपको तथ्यात्मक रूप से याद करके रखना है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि भारत में अधिकांश पेट्रोलियम पदार्थ किस युग की शैल संरचनाओं में पाया जाता है। अब यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए हुए हैं और जो सर्वाधिक आपके पेट्रोलियम पदार्थ पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं आपके जो टर्सरी युग की चट्टान है ना, उन चट्टानों में यह पाया जाता है, राइट। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि मध्य सॉरी निम्नलिखित में से भारत का सबसे व्यस्त अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सा है? और भारत का सबसे व्यस्त जो आपका अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह है वो हो जाएगा मुंबई। मुंबई इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि बात करें मुंबई की तो यह भारत के जो आपका भारत है, भारत के यह पश्चिमी, भारत के यह पश्चिमी तट पर स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। और साथ ही साथ यदि इस हम मुंबई में जो ये आपका बंदरगाह है, इससे यह एक प्राकृतिक पोताश्रय और देश का सबसे बड़ा पत्तन भी है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर का, निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सी एक आस्ट्रिक समूह की भाषा है? तो जो आपकी आस्ट्रिक समूह की भाषा है वो हो जाएगी खांसी। खांसी आपकी आस्ट्रिक समूह की भाषा है। यदि आस्ट्रिक समूह की भाषाओं की बात करें तो इनमें प्रमुख जो भाषाएं हो जाएंगी वो हो जाएंगी, एक तो आपकी खांसी हो गई, सेकंड आपकी संथाली हो गई, थर्ड आपकी मुंडारी, थर्ड आपकी मुंडारी हो गई और फोर्थ आपकी भूमिज। यह आस्ट्रिक समूह की प्रमुख भाषाएं हैं। अब यहाँ पे जो आपकी आपसे पूछ लिया जाए कि जो तमिल भाषा है, यहाँ पे ऑप्शन आपका तमिल दिया हुआ है, तो जो तमिल आपकी भाषा है यह द्रविड़ समूह की भाषा है, यह आपके द्रविड़ समूह की भाषा है। और यदि आपसे पूछ लिया जाए मराठी, तो मराठी आपकी यूरोपियन, यूरोपियन समूह की भाषा है। इतनी चीज़ें आपको तथ्यात्मक रूप से जानकारी के रूप में याद करके रखनी चाहिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर किस दशक में दर्ज की गई थी? तो जो भारत का भारत का जनसंख्या विभाजक वर्ष माना जाता है वो आपका माना जाता है 1911 से लेकर 1921 के बीच का, यानी कि बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
चूंकि इस वर्ष में, इस वर्ष में जन्म, जन्म की बजाय मृत्यु ज़्यादा हुई थी, जन्म की बजाय मृत्यु ज़्यादा हुई थी, इसलिए इसे ऋणात्मक, इस वर्ष ऋणात्मक वृद्धि दर दर्ज की गई थी और इसी कारण इसे जनसंख्या विभाजक का वर्ष भी माना जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य का क्षेत्रफल एवं जनसंख्या समान रैंकिंग की स्थिति में है? तो जो क्षेत्रफल और जनसंख्या समान रैंकिंग में है वो राज्य आपका हो जाएगा मेघालय। चूंकि इसका जो स्थान है वो है आपका बाईसवां, इसका स्थान जो है वो है बाईसवां, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि कैथोलिक और बैथोलिक के निर्माण का संबंध किससे है? अब एक कैथोलिक और बैथोलिक, यदि आपने ज्वालामुखी, यदि आपने ज्वालामुखी पढ़ा होगा तो ज्वालामुखी में ये जो कैथोलिक और बैथोलिक है ना, ये दो ज्वालामुखी उद्गार से उत्पन्न होने वाली दो प्रमुख आकृतियां हैं, राइट। ये ज्वालामुखी उद्गार से होने वाली प्रमुख आकृतियां हैं। इसके अलावा कैथोलिक बैथोलिक के अलावा और ज्वालामुखी जो उद्गार आकृतियां हैं उनमें आपकी प्रमुख हो जाएंगी बैथोलिक, लैकोलिथ, लैपो, लैपोलिथ और फैकोलिथ। सील व डाइक ये इसकी प्रमुख कहा जाए तो आकृतियां हैं। आप लोग इसे ध्यान से याद करके रखिएगा। दोस्तों आपका ज़्यादा समय कंज्यूम ना हो, ज़्यादा समय उपयोग ना हो, इसके लिए आपको यहाँ पे जो ऑप्शन बताए जाते हैं उनको आप रिपीट करके पुनः सुन सकते हैं और नोट डाउन कर सकते हैं। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश, अधिकांश भूपर्पटी किस शैल समूह से बनी हुई है? तो जो आप, आपकी अधिकांश भूपर्पटी है वो आपकी बनी हुई है आग्नेय चट्टान से, आग्नेय शैल समूह से बनी हुई है। लगभग कहा जाए तो नब्बे, नब्बे प्रतिशत भाग आग्नेय चट्टानों से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पथरीले रेगिस्तान में एक दिशा में लगातार चलने वाली हवाएं क्या बनाती हैं? और ये बनाती हैं यारडंग, यारडंग ये बनाती हैं, ये आपको पता होना चाहिए। यदि हम यारडंग की बात करें तो ये हवाएं लगभग बीस फीट, बीस फीट ऊंचाई पर ये चलती हैं और इनकी जो चौड़ाई होती है वो होती है तीस से लेके एक सौ बीस फीट तक, तीस से लेके एक सौ बीस फीट तक ये चौड़ी होती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी अपरदन सबसे अधिक होता है जहां नदी की, मतलब नदी अपरदन कहाँ होता है? जहां नदी की क्या होती है, गहराई अधिक होती है, चौड़ाई, प्रवाह तीव्र हो और ढाल अधिक हो। तो जहां पे नदी का प्रवाह ज़्यादा होगा वहां पे नदी अपरदन ज़्यादा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्न में से कौन सी नदी जर्मनी में प्रवाहित होती है? तो जर्मनी में जो नदी प्रवाहित होती है नील, वोल्गा, टेम्स, तो डेम, डेब, जो आपकी डेनब्यू नदी है ना वो आपकी जर्मनी में प्रवाहित होती है।
या डेन्यूब नदी की बात करें तो यह आपकी जर्मनी के ब्लैक, जर्मनी का एक ब्लैक फॉरेस्ट, ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत है, वहाँ से यह निकलती है और जाके जो आपका ब्लैक, ब्लैक सी है वहाँ जाके यह मिल जाती है। ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्की के उत्तर में कौन सा सागर स्थित है? तो जो आपका टर्की है, टर्की के उत्तर में आपका स्थित है काला सागर। काला सागर टर्की के उत्तर में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। चूँकि टर्की एक यूरोपियाई देश है जिसकी सीमा, इस टर्की की सीमा लगभग आठ देशों, आठ देशों से एवं चार सागरों से इसकी सीमा लगी हुई है, राइट। और ध्यान रखना है कि जो टर्की है ना, तो टर्की को यूरोप एवं एशिया, यूरोप एवं एशिया, एशिया के मध्य का सेतु भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल जलधारा है? ऑप्शन आपके दिए हुए हैं और दिए हुए ऑप्शन में जो बेंगुएला, बेंगुएला धारा है वो आपकी, जो आपकी बेंगुएला धारा है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बेंगुएला जलधारा जो है वो एक प्रकार की ठंडी जलधारा है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? जो आपका करीबा बांध है वो आपका जाम्बेजी नदी पर स्थित है। करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर स्थित है और जो आपका करीबा बांध है वो आपका एक प्रकार से आता है, करीबा बांध आपका आता है जो आपका अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप है, यहाँ पे यह स्थित है। और अफ्रीका महाद्वीप में जिम्बाब्वे एवं जाम्बिया के बीच जाम्बेजी नदी स्थित है, इसी पर यह बांध बना हुआ है। ऐसा माना जाता है कि जो जाम करीबा बांध है, करीबा जो बांध है वो जिम्बाब्वे का सबसे बड़ा बांध है, जिम्बाब्वे का सबसे बड़ा बांध है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि फिजी द्वीप अवस्थित है। जो आपका फिजी द्वीप है ना वो आपका अवस्थित है प्रशांत महासागर में। प्रशांत महासागर में आपका फिजी द्वीप अवस्थित है, राइट। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न स्थानों में से किस एक में रुधिर वर्षा होती है? रुधिर वर्षा का मतलब यहाँ पे है रेड रेन, यानी लाल वर्षा।
Italy, France, Canada, Spain. तो ये जो आपकी रुधिर वर्षा होती है वो होती है आपकी इटली में, ये होती है आपकी इटली में। थोड़ा सा यदि हम रुधिर वर्षा के इतिहास के बारे में बात करें तो जो आपका सहारा, जो आपका सहारा का मरुस्थल है, यहाँ से जो आपका एक भूमध्य सागर है, तो यहाँ से जो हवाएं चलती हैं, ये हवाएं चलती हैं और चलने में यह क्या होती हैं, गर्म एवं शुष्क होती हैं। साथ ही साथ यह हवाएं रेत, रेत से भरी होती हैं और रेत क्या होती है, रेड कलर की होती है, जिसे रेत से भरी होने के कारण इन हवाओं को कहा जाता है सिराको, इन्हें कहा जाता है सिराको, राइट। अब ये जो लाल कहा जाए तो लाल रेत होती है, अब ये जाके जब आपकी इटली में, जब जाके इटली में वर्षा करती है तो वहाँ पे यह वर्षा लाल, लाल कलर में होती है, इसीलिए इसे एसिड रेन के, सॉरी रुधिर या लाल वर्षा के रूप में इसे इटली में कहा जाता है। आशा है कि कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। सिराको ये तीन नंबर में आपसे पूछा जा सकता है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो विश्व का चावल जीन बैंक स्थित है और जो विश्व का चावल जीन बैंक है वो अब स्थित है फिलीपींस में, फिलीपींस में यह स्थित है। लाल बोनास नामक स्थान है जो मनीला में आता है, वहाँ पे यह स्थित है। यदि हम बात करें जीन बैंक के बारे में, चावल जीन बैंक के बारे में, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1960 में। इसकी स्थापना हुई थी 1960 में और लगभग यहाँ पे कहा जाए तो 1.25 जो लाख चावल की किस्में हैं उनका यहाँ पे कहा जाए तो यह एक संग्रह, मतलब यहाँ पे संग्रहित किया गया है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के अधिकांश वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र घिरे हुए हैं और ये घिरे हुए हैं घने जंगलों से, यानी कि आपके इस क्वेश्चन का ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह तथा मुख्य नदी से संबंधित है? अलकनंदा, भगीरथी, यमुना, धौलागिरी। तो ये जो संबंधित है मंदाकिनी वो है आपकी अलकनंदा से, यानी कि ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करें कि जो आपकी अलकनंदा और मंदाकिनी, आपकी अलकनंदा और मंदाकिनी ये दोनों आके मिलती हैं जिस स्थान पर, उसे कहा जाता है रुद्रप्रयाग, इसे कहा जाता है रुद्रप्रयाग। जो आपका रुद्रप्रयाग स्थान है यह आपका स्थित है बद्रीनाथ, बद्रीनाथ के पास यह बद्रीनाथ के पास यह मिलती हैं। सो यह आपका उत्तराखंड में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश में गंगा नदी को क्या किस नाम से पुकारा जाता है? और बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है पद्मा के नाम से। पद्मा के नाम से गंगा नदी को वहाँ पे पुकारा जाता है। और ये पद्मा नदी जो गंगा है तो यह आगे जाके मिल जाती है आपकी गंगा यानी पद्मा हो गई, और इधर ये आपकी मेघना हो गई, ये दोनों जाके मिल जाती हैं कहाँ पे, मेघना नदी से मिल जाएंगी, और मेघना नदी के बाद ये बंगाल की खाड़ी में। बात करें हम आगे तो हमारा अगला क्वेश्चन है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ अवस्थित है? यह अवस्थित है आपका जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में यह बांध आपका सॉरी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य अंश अक्षांश और शून्य अक्ष देशांतर अवस्थित है, और यह आपका अवस्थित है अटलांटिक महासागर में। अटलांटिक महासागर में जो आपकी गुयाना, गुयाना की जो खाड़ी है वहाँ पे यह कहा जाए तो अवस्थित अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि संगमरमर की भूमि के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? और संगमरमर की भूमि के नाम से इटली देश प्रसिद्ध है, यानी इटली इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करें हम तो मगर तथा चिड़ियाघर का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है? जो आपका मगर और चिड़ियाघर है इसका संरक्षण, मगर तथा घड़ियाल का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है ये आपको बताना है। और इसका जो संरक्षण किया जा रहा है वो किया जा रहा है चंबल एवं सोन नदी। चंबल एवं सोन नदी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत में बृहद पैमाने पर जूट की खेती किस नदी घाटी में की जाती है? और जो जूट की खेती की जाती है वो की जाती है हुगली नदी पर। यदि हुगली नदी की बात करें तो यह आपकी पश्चिम बंगाल यानी कोलकाता में स्थित है, कोलकाता में यह स्थित है। यदि हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि नदियों द्वारा अपने किनारे पर प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जाना जाता है, तो इसे जाना जाता है लेपीज या तटबंध, लेपीज या तटबंध के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षोभ मंडल की सघनता कब बढ़ जाती है? तो जो क्षोभ मंडल है इसकी सघनता बढ़ जाती है शीत ऋतु में, शीत ऋतु में इसकी सघनता बढ़ जाती है। चूँकि यह पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निचला हिस्सा है, और यदि सबसे निचला हिस्सा है तो पृथ्वी की वायु का सबसे सघन भाग भी यही है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकरैला या लैटराइट मिट्टी का विकास परिणाम होता है।
इसका जो विकास परिणाम होता है वो होता है निक्षालन या लीचिंग द्वारा। निक्षालन या लीचिंग द्वारा इसका निर्माण होता है। चूँकि जो आपकी लेटेराइट मिट्टी होती है, लेटेराइट मिट्टी की बात करें तो जो आपकी लेटेराइट मिट्टी होती है इसमें भारी वर्षा के कारण, भारी वर्षा के कारण इसके ऊपर के वो पोषक तत्व होते हैं वो बह जाते हैं, जिनमें इसके पोषक तत्वों में गिरावट आती है। गिरावट आने के कारण यहाँ पे मात्र चूना रह जाता है, मात्र चूना बच जाता है। इस प्रक्रिया को लीचिंग के रूप में जाना जाता है, राइट। इसी कारण कहा जाए तो इसकी जो उपजाऊ है ना, इसकी जो उ, उ, इसमें जो उपजाऊ क्षमता है वो कम हो जाती है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है थल समीर और समुद्र समीर बनने का कारण है। तो जो आपकी थल समीर है और समुद्री समीर, इनके बनने का सबसे महत्वपूर्ण कारण होता है संवहन। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि हम बात करें जो आपका संवहन है ना, तो आखिर ये मेन रीजन है क्या जो आपकी समुद्री समीर और थल समीर, तो इसके बारे में थोड़ा सा यदि बात करें तो दिन के समय जब सूर्य चमकता है तो समुद्र की अपेक्षा स्थल शीघ्र गर्म हो जाता है। जैसा ये आपका सन हो गया और ये आपका यहाँ से आपका समुद्र हो गया। अब दिन के समय ये आपका स्थल जल्दी गर्म हो जाएगा, जिससे यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे निम्न वायुदाब हो जाएगा। जब ये स्थल गर्म हो जाएगा तो ये यहाँ पे निम्न वायुदाब हो, हो जाएगा, राइट, लो प्रेशर बनेगा और यहाँ पे बनेगा हाई प्रेशर। तो जाहिर सी बात है कि जो हवाएं होती हैं ना, जो हवाएं होती हैं तो वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेंगी, हाई प्रेशर से लो, लो प्रेशर की ओर चलेंगी और इसी को कहा जाता है समुद्री समीर, इसी को कहा जाता है समुद्री समीर। और रात में सेम यही क्रिया अपोजिट हो जाती है और जब अपोजिट यही क्रिया हो जाती है तो इसे कहा जाता है अंतः स्थल या स्थल समीर, इसे स्थल समीर कहा जाता है। डाउट आपको क्लियर कर लेना है। ये आपका सूर्य हो गया, दिन के समय स्थल क्या होगा, ज़्यादा गर्म होगा और जो आपका जल है वो क्या होगा, ठंडा होगा। यदि स्थल गर्म होगा तो यहाँ पे लो प्रेशर बनेगा और जल में हाई प्रेशर। हवाएं हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेंगी तो इसे कहा जाता है समुद्री समीर। रात में यही प्रक्रिया अपोजिट हो जाएगी, यहाँ पे हाई प्रेशर और यहाँ पे लो प्रेशर हो जाएगा और हवाएं चलेगी हाई से लो की ओर और इसे कहा जाएगा स्थल समीर। आशा है कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, किस नदी पर नर नारायण सेतु का निर्माण किया गया है? और नर नारायण जो सेतु का निर्माण किया गया है वो किया गया है ब्रह्मपुत्र नदी पर। किस राज्य में? असम राज्य में। किस राज्य में किया गया है? असम राज्य में। भारत की सबसे महत्वपूर्ण यूरेनियम खान कहाँ अवस्थित है?
जो भारत की सबसे जो महत्वपूर्ण यूरेनियम कहा जाए तो यूरेनियम की खान, वो स्थित है जादूगोंडा, जादूगोंडा में स्थित है, राइट, जादूगोंडा में स्थित है। और बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि भारत के कुछ भागों में यात्रा करते हुए आप देखेंगे कि कहीं-कहीं पर लाल मिट्टी पाई जाती है और इस मिट्टी के रंग का प्रमुख कारण क्या है? तो इस मिट्टी के रंग का प्रमुख कारण होता है फेरिक ऑक्साइड की मात्रा। यदि लाल मिट्टी की बात करें, लाल मिट्टी की बात करें तो लगभग लगभग पाँच, फाइव वन पॉइंट एट लाख किलोमीटर स्क्वायर के क्षेत्र में यह मिट्टी विद्यमान है। फेरिक ऑक्साइड का जो कलर होता है वो आपसे पूछ लिया जाए तो इसका होता है लाल। और यह मिट्टी जो मुख्यतः पाई जाती है वो पाई जाती है आपकी प्रमुख राज्य हैं आपका झारखंड, झारखंड के बाद पश्चिम बंगाल, फिर तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिण महाराष्ट्र और एमपी। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश निम्नलिखित में से किस एक से होकर भी गुजरता है? और यह आपका गुजरता है राजस्थान से होकर, राजस्थान से होकर यह अक्षांश गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि बी आर आई टी भारत सरकार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में कार्यरत है? यदि हम करें बात B R I T board of radiation, board of radiation and isotope technology, board of radiation and isotope technology, इसका ये फुल फॉर्म है, आपसे पूछा जा सकता है। यह जो मुख्य रूप से कार्य करता है वो करता है समस्थानिक प्रौद्योगिकी, यानी सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि बी आर आई टी की बात करें तो यह मुख्य रूप से 10 मार्च उन्नीस सौ नवासी से कार्यरत है, उन्नीस सौ नवासी से यह कार्यरत है। इसके यदि एच क्यू हेडक्वार्टर की बात करें तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बासी नवी मुंबई में, बासी नवी मुंबई में स्थित है। और यह स्वास्थ्य रक्षा उद्योग एवं कृषि अनुसंधान में कहा जाए तो प्रमुख भूमिका निभाता है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी पर अवस्थित है? और यह अवस्थित है भगीरथी नदी पर, भगीरथ भगीरथी नदी पर यह अवस्थित है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्नलिखित में से किस एक में माल्टा अवस्थित है? तो जो आपका माल्टा अवस्थित है वो है आपका भूमध्य सागर में। यदि इस माल्टा की बात करें तो यह लगभग तीन सौ सोलह, तीन सौ सोलह किलोमीटर वर्ग किलोमीटर में यह इसका क्षेत्र है।
यदि माल्टा के राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी है बैलीटा। बैलीटा इसकी राजधानी है और इसे 2004 में इसे 2004 में यूरोपीय यूनियन का सदस्य भी चुना गया है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, कोलकाता किस प्रकार का बंदरगाह है? तो जो आपका कोलकाता है वो एक प्रकार का नदीय बंदरगाह है, क्योंकि यहीं पे यहाँ की शोक नदी जो है वो बहती है, राइट। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है करेवास। करेवास मृतिका जो जाफरान केसर का एक स्थानीय प्रकार है के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण उपयोगी है, यह कहाँ पाई जाती है? और यह आपकी पाई जाती है कश्मीर हिमालय में। ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की कि उच्चावच दिखाने का सबसे सही तरीका कौन सा है? और उच्चावच दिखाने का सबसे जो सही तरीका है वो है आपका समोच्च रेखा। समोच्च रेखा की बात करें तो यह एक काल्पनिक रेखा है, यह एक काल्पनिक रेखा है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है काली मन काली मनंतन जिस द्वीप का अंग है वह है। काली मंतन जिस द्वीप का अंग है वह है। ऑप्शन आपके दिए हुए हैं और यह है आपका बोर्नियो द्वीप का अंग, बोर्नियो द्वीप का यह अंग है, राइट। और यदि बोर्नियो द्वीप की बात करें, यह आपके इंडोनेशिया इंडोनेशिया द्वीप समूह का प्रमुख अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि भारत में प्रथम तेल परिष्करण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? और यह आपका स्थापित किया गया है डिगबोई। डिगबोई आपका अवस्थित है असम में। डिगबोई आपका अवस्थित है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय पोत डिजाइन तथा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? और यह आपका अवस्थित है विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुंचिकल जलप्रपात कहाँ कहा जाए तो किस राज्य में अवस्थित है? और जो आपका कुंचिकल जलप्रपात है वो आपका कर्नाटक राज्य में अवस्थित है। पूछा जा सकता है कुंचिकल जलप्रपात किस नदी पर है? तो यह आपकी बहारी, जो आपकी बहारी नदी है उसमें यह अवस्थित है। कर्नाटक का कौन, कर्नाटक के किस जिले में? तो यह आपका कर्नाटक का शिमोगा जिला है। कर्नाटक का शिमोगा जिला है जहाँ पर यह जलप्रपात स्थित है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि निम्नलिखित में से किस देश में लोएस के मैदान नहीं पाए जाते? तो जो आपका कंबोडिया है, कंबोडिया में लोएस के मैदान नहीं पाए जाते। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की कि किस जिले में एशिया की सबसे बड़ी मैंगनीज की खदान है और एशिया में जो आपका बालाघाट है, एशिया सॉरी किस जिले में, तो बालाघाट जिले में, मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में एशिया की सबसे बड़ी मैंगनीज की खदान है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा कौन सी है? और ये जो आपकी दिशा होती है वो होती है आपकी दक्षिण से पश्चिम और उत्तर से पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि अल्पस पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा है? और जो आपकी अल्पस पर्वत श्रेणी है यह आपके इंग्लैंड, इंग्लैंड जो है इंग्लैंड देश का यह हिस्सा नहीं है। अल्पस पर्वत श्रेणी आपके इंग्लैंड देश का हिस्सा नहीं है। चूंकि ये जो अल्पस पर्वत श्रेणी है यह आपके जो आपका मध्य मध्यवर्ती यूरोप है यहाँ पे यह अवस्थित है, राइट। यदि अल्पस पर्वत के सर्वोच्च बिंदु की बात करें तो वो है माउंट ब्लैक। माउंट ब्लैक इसका सबसे सर्वोच्च बिंदु है। इसकी यदि ऊंचाई की बात करें तो माउंट ब्लैक की ऊंचाई है 4807 मीटर। यदि इसके लंबाई की बात करें तो 1050 किलोमीटर। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है लावा। लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को क्या कहते हैं? और इसे कहा जाता है प्लूटोनिक चट्टानें। प्लूटोनिक चट्टानें इसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की विशाल नदी मेकांग निम्नलिखित देशों में से किससे नहीं बहती? तो यह नदी जो है वो मलेशिया, मलेशिया से होके नहीं बहती। यदि बात करें हम मेकांग नदी की, मेकांग नदी जो है वो आपके तिब्बत, यह आपके तिब्बत से निकलती है। तिब्बत से निकलकर चीन, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम होती हुई दक्षिण चीन सागर में मिल जाती है। दक्षिण चीन सागर में इसका अवसान क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का जो तट है इसे जाना जाता है कोरोमंडल तट के नाम से। कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है।
यदि यहीं पे बात करें हम कि जो आपका उत्कल तट है, उत्कल उत्कल तट के नाम से किस क्षेत्र को जाना जाता है, तो उड़ीसा का जो तटीय क्षेत्र है, उड़ीसा का जो आपका तटीय क्षेत्र है उसे उत्कल तट के नाम से जाना जाता है। ऑप्शनों में बात करें उत्तरी सरकार की, तो जो आपका उत्तरी सरकार है, उत्तरी जो सरकार है, तो उत्तरी सरकार उड़ीसा के नीचे एवं आंध्र प्रदेश के ऊपर। जैसे कि यदि भारत के मैप की बात करें तो यह आपका उड़ीसा हो गया, ये आपका हो गया यहाँ पे, ये आपका उड़ीसा, ये आपका आंध्र प्रदेश। इसका जो नीचे का भाग है ना, इसे जाना जाता है उत्तरी सरकार के नाम से, राइट। और ये जो आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश से ये तमिलनाडु, इसके बीच के क्षेत्र को जाना जाता है कोरोमंडल तट से। आशा है कि इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि दक्षिण अमेरिका में खनिजों का भंडार जो क्षेत्र है वह है, और यह जो क्षेत्र है आपका, यह है आपका क्षेत्र है ब्राज़ील का पठार। ब्राज़ील का पठार यह क्षेत्र है आपका प्रमुख, जहाँ पे लौह अयस्क प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध अंगुलियोनुमा झील कहाँ पर स्थित है? यानी कि जो आपकी अंगुली जो नुमा झील है वो कहाँ स्थित है वो आपको बताना है। और यह झील आपकी अवस्थित है ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है। चूँकि ये छोटी-छोटी कहा जाए तो ये जो झील है वो छोटी-छोटी झीलों का क्या है, एक प्रकार से श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्का झील जहाँ स्थित है वह है, और जो आपकी चिल्का झील जहाँ अवस्थित है वह है आपका कोंकण तट, कोंकण तट में यह स्थित है। चिल्का झील की बात करें तो चिल्का झील एक प्रकार की लैगून झील है, यह एक प्रकार की लैगून झील है और यह अवस्थित है उड़ीसा। उड़ीसा का जो उत्तरी सरकार, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया है, उत्तरी सरकार जो इसका तट है यहाँ पे यह अवस्थित है। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो निम्नलिखित में से कौन सी धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजाति है? तो जो आपकी धौलाधर श्रेणी है इसकी प्रमुख जनजाति है लाहौली। लाहौली यहाँ की प्रमुख जनजाति है। और ये आपका जो लाहौली है ना, यह आपका स्थित है हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में यह अवस्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो यहाँ पर महत्वपूर्ण और जो जनजातियाँ हैं जिनमें कनोरा, बकरवाल, बारी आदि प्रमुख यहाँ की जनजातियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? और नेलांग जो घाटी है वो आपका उत्तराखंड राज्य में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है? और जो दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है वो है आपकी कॉकलैंड धारा। कॉकलैंड धारा सबसे कहा जाए तो यह शीतल धारा है। यह थोड़ा सा बात करें हम तो आपकी जो कनारी धारा है ना, कनारी धारा आपकी उत्तरी अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। तथ्य को सुनते रहिएगा आप लोग। जो आपकी ब्राज़ील है तो ब्राज़ील दक्षिण अटलांटिक महासागर की गर्म धारा है और जो आपकी लेब्राडोर है वो भी आपकी एक प्रकार से ठंडी जलधारा है उत्तरी अटलांटिक अटलांटिक महासागर की। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? और यहाँ पे जो आपका जुलू है ना, जुलू उड़ीसा, यह आपका सुमेलित नहीं है। जुलू जो आपका उड़ीसा है यह सुमेलित नहीं है। क्योंकि जो जुलू आपकी जाति है वो पाई जाती है अफ्रीका महाद्वीप में, यह आपकी पाई जाती है अफ्रीका महाद्वीप में। बाकी शेरपा नेपाल, थारू उत्तराखंड और टोडा दक्षिण भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि कार्डमम, कार्डमम पहाड़ियाँ जिन राज्यों की सीमाओं में अवस्थित है वे कौन से राज्य हैं? और यह आपका राज्य हो गया हो जाएगा केरल एवं तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है? और जो आपकी ग्रेनाइट है ना, यह आपके रूपांतरित चट्टानों का उदाहरण नहीं है। जबकि आपका जो संगमरमर, क्वार्टजाइट और स्लेट, ये तीनों जो आपकी हैं यह रूपांतरित चट्टान का उदाहरण है, राइट। ये तीनों रूपांतरित चट्टान का और जो ग्रेनाइट है वो आपकी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी कहाँ पे स्थित है? और जो नंदा देवी आपकी चोटी है वो है कुमायूं हिमालय, कुमालू कुमायूं हिमालय, यानी 20 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ये नंदा देवी चोटी की ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई है 7817 मीटर, 7817 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं? और ये पाई जाती है यहाँ पे स्टेपीज, स्टेपीज यहाँ पे घास के मैदान पाए जाते हैं।
अब यदि यहाँ हम अतिरिक्त जो आपके अन्य ऑप्शन दिए हुए हैं इनकी बात करें तो जो आपकी डाउन्स है, डाउन्स आपकी ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। जो आपकी वेल्डस है, वेल्डस आपकी पाई जाती है साउथ अफ्रीका में। जो आपकी प्रेयरीज है यह पाई जाती है आपकी नॉर्थ अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करें हम आगे तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? और ये जो संयंत्र है वो अवस्थित है आपका हिमाचल प्रदेश, यानी कि डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की कौन सी परत दूरसंचार प्रणाली के लिए प्रयोग की जाती है? और जो दूर संचार प्रणाली के लिए प्रयोग की जाती है वो की जाती है आपकी आयन मंडल। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यदि बात करें इसके विस्तार की तो 40 से लेके 800 किलोमीटर के ऊंचाई तक यह पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि दुलहस्ती हाइड्रो पावर स्टेशन किस नदी पर अवस्थित है? यह अवस्थित है आपका चिनाब नदी पर। चिनाब नदी जे एंड के, जम्मू कश्मीर। यदि दुलहस्ती हाइड्रो पावर स्टेशन की बात करें कि इसकी उत्पादन क्षमता कितनी है तो लगभग इसकी उत्पादन क्षमता है 390 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो क्वेश्चन है, पिपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? और यह आपका अवस्थित है अरावली में। यदि हम बात करें कि जो आपका अरावली है, अरावली के अलावा जो पश्चिमी घाट में तीन प्रमुख दर्रे हैं उनके नाम की बात करें तो आपका थाल घाट, इसके बाद पाल घाट, इसके बाद भोर घाट। ये तीन जो आपका कहा जाए तो इंडिया के मैप के अकॉर्डिंग जो ये आपका क्षेत्र है पश्चिमी, यहाँ पे विशेष तौर पर ये तीनों दर्रे पाए जाते हैं। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, हार हारमुज जल संधि पाई जाती है और जो आपकी हारमुज जल संधि है वो पाई जाती है आपकी फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच। फारस और ओमान की खाड़ी के बीच यह पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो निम्न में से भारत की सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है और यह मशीनीकृत खान जो है वो है बैलाडीला। बैलाडीला खान आपकी सीजी छत्तीसगढ़ में अवस्थित है। छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला है, छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला है जहां पर यह खान अवस्थित है।
इसके द्वारा जो लोहा, जो आपकी बैलाडीला खान है, इसके द्वारा जो लोहा निकाला जाता है उसका उत्पादन करके निर्यात जापान जैसे देश को किया जाता है विशाखापट्टनम बंदरगाह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि ज्वालामुखी उद्गार नहीं होता, और यह नहीं होता बाल्टिक सागर में। बाल्टिक सागर में ज्वालामुखी ज्वालामुखी उद्गार नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है करतारपुर कॉरिडोर। करतारपुर कॉरिडोर हाल ही में किस नदी पर प्रस्तावित गलियारा है? और यह है आपकी रावी नदी पर प्रस्तावित गलियारा। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊर्जा और बंसतर पुल में स्थित है। उज और बंसतर पुल में स्थित है और यह स्थित है आपका जम्मू कश्मीर। उंज और बंसतर पुल जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बात करें तो उज एवं बंसतर किसकी सहायक नदी है? तो ये दोनों आपकी रावी की सहायक नदी हैं। प्रोजेक्ट संपर्क में संपर्क से संबंध है, जो आपका प्रोजेक्ट संपर्क है उसका संबंध किससे है? और इसका जो संपर्क है वो है पुल से। जो प्रोजेक्ट संपर्क है वो किसके द्वारा चलाया गया? तो यह चलाया गया था बी आर ओ द्वारा। बी आर ओ द्वारा यह चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि पोलियो चैनल की संकल्पना किसने दी थी? पेलियो पेलियो चैनल की संकल्पना किसने दी थी? और इसकी जो संकल्पना दी थी वो थी दो वो दी थी के एस बड़ैया समिति। के एस बड़ैया समिति द्वारा इसकी संकल्पना दी गई थी, यानी कि बीस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आगे महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करें तो वर्तक, वरुणंक, ब्रह्मांक और उदयंक क्या हैं? और ये जो आपके तीनों हैं यह प्रमुख रूप से B R O Arunachal Pradesh Arunachal Pradesh में स्थित प्रोजेक्ट हैं। बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग की लंबाई क्या है? और जो आपकी श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग है इसकी लंबाई 9.2 किलोमीटर है। 9.2 किलोमीटर है और यह आपकी जो सुरंग है वो जे एंड के में स्थित है, जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, फैनी नदी से संबंधित भारत और किस देश के मध्य समझौता हुआ है? और यह जो समझौता हुआ है वो हुआ है बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ इसका समझौता हुआ है पानी की आपूर्ति को लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य ने विश्व पर्यावरण दिवस पर कौन सी अभियान की शुरुआत की है? और यह जो शुरुआत की है वो की है आपका धन्यवाद माँ, धन्यवाद माँ अभियान की शुरुआत की है।
यदि इसकी थीम की बात करें तो इसकी थीम थी जैव विविधता। जैव विविधता इसकी थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, रीवा में स्थापित की गई सौर ऊर्जा परियोजना की क्षमता क्या है? तो इसकी जो क्षमता है वो है आपकी 750 मेगावाट। 250 50 मेगावाट के तीन यहाँ पे कहा जाए तो संयंत्र स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कहाँ डीआरडीओ अनुसंधान प्रयोगशाला खोली जाएगी? और यह आपकी खोली जाएगी मुरैना में। मुरैना का एक कैलारस कैलारस स्थान है जहाँ पे यह खोली जाएगी। बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चन, तो मध्य प्रदेश के किस जिले में नया कपास केंद्र स्थापित किया जाएगा? और यह किया जाएगा आपका खरगोन जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्म भारत मध्य प्रदेश रोड मैप 2023 का विमोचन कहाँ किया गया है? और यह इसका जो विमोचन किया गया है वो किया गया है मिंटो हॉल भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारस डोह बांध कहाँ अवस्थित है? जो आपका पारस डोह बांध है वो अवस्थित है बैतूल में। बैतूल जिले का एक मुल्ताई मुल्ताई स्थान है जहाँ पे अवस्थित है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि मध्य प्रदेश के किस जिले में पहले तितली पार्क की स्थापना या लोकार्पण किया गया है? और यह आपका जो किया गया है वो किया गया है रायसेन में। रायसेन जिले में पहले तितली पार्क का लोकार्पण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कितने शहर को पवित्र शहर का दर्जा दिया गया है? और यह दिया गया है मध्य प्रदेश के सात सात शहर को दिया गया है, जिनमें से आपका नाम सुन लीजिएगा, अमरकंटक, महेश्वर, ओमकारेश्वर, उज्जैन, चित्रकूट, ओरछा, महेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्लभ मृदा धातुएं का धातुएं का अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? और यह देश है आपका चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इनमें से कौन सा चक्रवात अरब सागर में आया था? और यह चक्रवात आपका था वायु, वायु चक्रवात यहाँ पे आया था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि, कि इनमें से कौन सा चक्रवात बंगाल की खाड़ी में आया था? तो बंगाल की चक्र बंगाल की खाड़ी में जो चक्रवात आया था वो आया था बुलबुल। कब आया था? नवंबर 2019 को, 2 नवंबर 2019 में यह चक्रवात आया था। आज का लास्ट क्वेश्चन, हिंद महासागर में 1976 के बाद सर्वाधिक चक्रवात आठवीं बार कब दर्ज किया गया? यह दर्ज किया गया था 2019 में।
इसके पहले यहाँ पे आया था 1976 में। 1976 के बाद 2019 में आया, ये आपको ध्यान रखना है। जिनमें से तीन बार बंगाल की खाड़ी में और पांच बार अरब सागर में आया, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों आपके यहाँ से टोटल हमने हंड्रेड क्वेश्चन कवर किए। यह क्लास आपको कैसी लगी? क्लास आपको पसंद आती है, आपको लगता है कि क्लास आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। अपना लक्ष्य बना के रखें, जो आपका लक्ष्य है आप धीरे-धीरे ऐसी मेहनत करेंगे तो एक दिन आपके पास ज्ञान का भंडार हो जाएगा। तो आप लोग पढ़ाई को लगातार जारी रखें। साथ ही साथ आप लोगों के लिए संदेश है कि आप लोग बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस कर सकें। इस बात पर विशेष गौर करिएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में। जब तक के लिए जय हिंद।